प्यार, इश्क, मोहब्बत है जिंदगी की जरूरत। ये प्यार इंसान से क्या क्या नहीं करवाता। अर्चना का भोजन प्रेम परमीत से डे नाइट रसोई करवाता है। सौ करोड़ कमाने का प्यार अरबाज से दबंग की सीरीज बनवाता है और आपका हास्य प्रेम हमको आपसे मिलवाता है। Welcome to comedy circus के महाबली। आज यहाँ लैला मजनू, हीर रांझा, रोमियो जूलियट के रिकॉर्ड टूटेंगे, क्योंकि आज यहाँ comedy के महाबली रोमांस करेंगे हमारे रोमांस स्पेशल में। प्रेमी फूल देकर प्यार का इजहार करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि उस फूल के भी अरमान होते हैं? एक फूल के अरमान जगाने आया है एक Cockroach. दुनिया में पहली बार देखेगी एक Cockroach का proposal. Please welcome Bharti as Phool and Siddharth as a cockroach.
Oh God.
नमस्ते नमस्ते, एक फूल की तरफ से आप सबको नमस्ते। आज है रोमांस स्पेशल और फूल से ज्यादा रोमांटिक तो कोई हो ही नहीं सकता। अगर हम फूल ना होते ना तो आप लोग प्यार का इजहार ही नहीं कर पाते। लेकिन आपको क्या बताऊं, हम फूलों की ना लाइफ एकदम एक्टर की तरह होती है बेचारे। जैसे हम फूलों को माली देता है पानी और हम ऐसे खिलते रहते हैं, वैसे ही ना एक्टर को अगर एप्रिसिएशन का पानी मिलता रहे ना तो वो भी ऐसे खिलता रहता है। लेकिन मैं बहुत दुखी हूँ, एक भंवरा आके ना जबरदस्ती मेरा रस चूस जाता है। Cockroach, तुम इधर क्या करने आए हो?
मैं फूल का रस चूसने आया हूँ।
फूल का रस चूसने आए हो?
हाँ।
देखो, Cockroach तो गंदी चीजें खाते हैं, फूल का रस तो भंवरा चूसता है, जिसका काम उसी को साजे।
हाँ, तो यही तो मैं कह रहा हूँ, सीरियस आदमी को comedy का जज बना के बिठा दिया है, वाट लगा दी हम लोगों की। सॉरी सॉरी सॉरी, लेकिन कोई बात नहीं, अब मैं अपना स्टैंडर्ड मेंटेन करूंगा, किसी भी गंदी चीज पे नहीं बैठूंगा।
ओह my God, इसका मतलब तुम श्रुति के पास नहीं जाओगे?
मैंने गंदी चीज बोला है, बहुत गंदी चीज नहीं। खैर डार्लिंग, इसकी बात छोड़, हम आपस में प्यार करते हैं।
नहीं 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 नहीं, छी, कितने घिनौने जानवर दिखते हो तुम।
घिनौना?
हाँ।
स स नी नी ध ध प प म अरे मैं कहां से घिनौना हूँ? क्या गंदा है मेरे अंदर? अच्छा खासा तो हूँ।
देखो मेरे पास मत आना, मेरे पास एक ऐसी चीज है जिससे तुम मर जाओगे।
क्या?
Cockroach मारने वाला स्प्रे।
वाह,
जो मुझे श्रुति ने दिया था।
मार मार, यहाँ भी ऐसे पागल है तू। ये ले, संभाल के रखना, स्ट्रॉबेरी पे रख के खाते हैं इसको।
देखो तुम पास मत आना मेरे, वैसे ही हम पहले से बहुत दुखी है। एक भंवरा आता है और हम सब फूलों का रस चूस के चला जाता है।
क्यों?
आ, पता नहीं प्रैक्टिस कर रहा होगा, बड़ा होके प्रोड्यूसर बनना चाहता है ना।
एक बात बता, तेरा कांटा किधर है?
बदतमीज, शर्म नहीं आती एक लेडी फूल से ये बात पूछते हुए? तुम्हें फूलों की अहमियत का पता नहीं है?
सब पता है मुझे फूलों की अहमियत का। श्रुति को इतने फूल मिलते हैं।
अरे उसके तो आशिकी बड़े हैं।
आशिक नहीं है, रात को सो जाती, लोग फूल चढ़ा जाते, सोचते आज तो गई, लेकिन नहीं, she so sweet, again she is alive.
She's so sweet, she's alive.
ये लड़की इतनी प्यारी है, मैं सच बता, इसको प्यार से कोई भी चीज दो ये रख लेती है। इसको स्पॉट बॉय ने प्यार से धक्के दिए, इसने रख लिए। कैमरामैन ने आके दस मुक्के मारे, इसने दस के दस रख लिए, जबकि इसके नौ बनते थे, एक इसलिए इसने रखा, इसको पता था मेरा एक और बनता है।
देखो मैं तुमसे शादी बिल्कुल भी नहीं करूंगी, समझे? तुम तो टॉयलेट में रहते हो, मुझे कहाँ रखोगे हैं? टॉयलेट में छी, हट पीछे।
मैं रहता हूँ टॉयलेट में, लेकिन कोई ऐसा वैसा टॉयलेट में नहीं, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज के उठना बैठना देखा है मैंने।
ओ my God, किस किस को देखा है?
एस आर के को देखा है।
फिर
बस अंदर आए और आके कहते हैं <laughs> आ, ये सत्तर मिनट हमारी जिंदगी के सबसे अहम मिनट है। <laughs> देखा राजपाल यादव, उसको भी मैंने उठते बैठते देखा है। अंदर जाके कहता, अरे कसम यशोदा मैया की, मेरे जिगर छल्ले उठा के पटक देंगे, छोड़ेंगे नहीं तुम्हारे जैसे। इतना सा बाथरूम पूरे में गंद फैला के आ जाता है। मैंने कहा भाई आराम से देखो, हम भी बैठे हैं इधर।
कितनी गंदी बातें करता है ये Cockroach, मेरे को नहीं सुननी तेरी और कोई बात।
अरे लास्ट बात, इनको मजा आएगा, इनकी फेवरेट है नसीर साहब की बात है।
Oh gosh.
Naseer साहब भी, उनको भी देखा मैंने।
वो वो क्या करते हैं?
अंदर जाए, मैं जा, जा, जाके देखा अंदर बैठे हुए करते ये।
एक्सेप्टेबल नहीं है। इखलाक अहमद, मोहम्मद जहीर और खुर्शीद लाला को मैंने मारा था। हाँ।
छी, कितने गंदे हो तुम। एक बात बताओ, तुम कोई और ही गंदे से कीड़े हो।
हम्म,
जहां तक मैंने सुना है Cockroach की तो आवाज ही नहीं होती।
क्या बात कर रही है, Cockroach की आवाज नहीं होती। <laughs> इसको पता ही नहीं है Cockroach की ऐसी आवाज होती है।
अरे वाह, तुमने तो सच्ची में आवाज निकाल दी।
अरे ये तो कुछ भी नहीं, मुंह से निकालता तो और आती, ये जूते में से निकली थी ना। <laughs> ऐसे समझी?
देखो, मेरा तुमसे शादी करने का कोई इरादा नहीं। मेरा तो सपना है कि मैं comedy circus में जाऊं।
कैसे जाएगी comedy circus में, फूलों का वहां क्या काम?
क्यों? जब सात साल से कैक्टस बैठकर होते माइंड ब्लोइंग कर सकता है, मैं तो फिर भी क्यूट सा फूल हूँ।
मुझसे शादी कर ले, मैं ऐसा Cockroach हूँ, ऐसा Cockroach हूँ जो बिना लड़की को छुए उसकी चीखें निकलवा देता हूँ।
मतलब?
अरे मतलब मैंने तो सलमान भाई की चीख निकलवा दी थी।
वो कैसे?
दबंग की शूट चल रही थी, वहां जाके कहते अकल के आने के लिए शक्ल के बिगड़ने का। मैं आ गया तो कहते cockroach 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 cockroach. खुद के स्टेप बन गए, बाद में हमें याद भी नहीं किया। फिर कहते डायरेक्टर अरबाज खान था।
लेकिन मेरा एक सपना है, मेरी शादी हो, फेरे हो, मुझ पे भी इंसान तोड़ तोड़ कर बरसाए जाएं।
हैं? इंसान तोड़ तोड़ के?
क्यों हम ना बदला ले?
हम ना बदला ले। खैर
मैं तुमसे शादी बिल्कुल नहीं करूंगी, तुम जो मर्जी, और मुझे छूना मत। ये छी, कितने गंदे हाथ पांव है, इतने सारे पैरों का करते क्या हो तुम लोग?
अरे इससे ज्यादा तो कन खजूरा चाचा के हैं। वो ऐसे चाचा हमारे एक बारी घर आए, इतने सारे पैर उनके, इतने सारे पैर। मैं सात साल का था, मैंने सोचा चलो पैर छू लेता हूँ। पैर छूने गया, सात साल का था, जब तक आखिरी पैर छुआ अट्ठारह साल का हो गया।
लेकिन इतने सारे हाथ पैर ऐसे खाली पड़े रहते हो, तुम लोग बोर नहीं होते कुछ?
नहीं, इसका हम टीम बना लेते हैं, ये एक टीम, ये एक टीम, बीच में फुटबॉल, फिर धम पचकर धम पचकर धम पचकर।
लेकिन तुम लोगों की कोई इज्जत नहीं है, हर कोई तुम्हें ऐसी गंदी नजरों से देखता। मैंने नहीं करनी शादी।
हमें गंदी नजरों से देखा जाता है, आखिर क्यों Cockroach को रिस्पेक्ट नहीं मिलती? मैं तो कहता हूँ Cockroach को राष्ट्रीय प्राणी बना देना चाहिए।
हैं?
हमें भी अपने मौलिक अधिकार चाहिए, हमें भी एक अपना नेता चाहिए, Cockroach केजरीवाल।
हमें रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए।
हमें भी रिस्पेक्ट चाहिए। तुम इंसान लोग हमें तोड़कर हैं अपने पाप मिटाने के लिए भगवान के आगे चढ़ा देते हो और पाप मिटाने के लिए हमें मारने का दूसरा पाप कर देते हो। हमें भी रिस्पेक्ट चाहिए फूलों को, हमें भी अपना फूलू केजरीवाल चाहिए।
एक और कर दूसरा शो मंत्रा के साथ। सटायर पे आ गई, बगावत करो इसके अगेंस्ट। सामने दिखे कान में डंक मारूंगा उसके मैं। सटायर का गोरख धंधा करता, लड़की की comedy बुला दी उसने। बेटा comedy comedy,
देखो जो मर्जी कर लो, मैं तुमसे प्यार नहीं करती।
she loves me, she loves me not, she loves me, she loves me not, she she loves me, she loves me.
I, mummy, I, I,
आए कौन है तू? छी।
देखा, हमें कुचलने मसलने के बाद कोई भी नहीं पहचानता। मेरे गुलाब भाई को जिंदा बकरी खा गई। हम घंटों भर ऐसे बकरी को देखते रहे। फिर कुछ घंटों बाद मेरे भैया गोलियों की शेप में बाहर आए।
तो किसने कहा था भैया को देखने के लिए?
मम्मी ने कहा था कि वो आखिरी बार भाई को देखना चाहती है।
छी।
हमारी फैमिली उजाड़ के रख दी तुम लोगों ने।
तुम्हारी फैमिली कहाँ है?
सब लोग इधर उधर चले गए, लेकिन मेरे पास उनका एक फैमिली फोटो है। ये मेरे मम्मी, ये मेरे पापा, ये मेरे चाचा जी, ये हमारा ड्राइवर और ये हमारा रामू काका। मेरा एक भाई तो श्रुति के कंधे पे उग गया, क्योंकि उसने कहीं से सुना था कि कमल हमेशा कीचड़ पे उगता है। मेरा भाई कूड़े पे उग गया।
सटायर मार रही है मंत्रा।
वंदे मातरम।
अबे चुप कर।
फूलों को मत तोड़ो, भारत की शान है फूल।
ए, मंत्रा की बंद कर।
वंदे मातरम।
अरे मेरे को बचा ले प्लीज, मैं वरना तेरे पास आ रहा हूँ, मुझे सहारा चाहिए।
A cockroach.
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.